योगी राज का एक ऐसा थाना जहां खौफ में जीते हैं पुलिस कर्मी, डी सी पी भी दिखते हैं बेबस, आगरा की पिनाहट थानी की तस्पीर बढ़ा देगी धळकनी, लखनों पोची रिपोर्ट तो होगा एक्शन, धर के साई में बैठने को क्यों मजबूर हैं, थाने और उनके सिपाही कौन देगा खागी को सुरक्षा? आपको बताते चलें कि जो यह थाने की इमारत है, यह 200 साल की लगवग पुरानी हो चुकी है, और आज भी यह जजर हालत में हैं, बरसात के मौसम की बात करें, तो आलम यह होता है कि यहां बैरिक से लेकर कार्याले तक जो जरूरी डॉकुमेंट हैं, उनका भी भीगने का अगर लगातार पुलिस को लगा रहता है, लेकिन बड़ा सवाल यह है कि अगर यह इमारत गिरती है, तो इसका जिम्बिदार कौन होगा, वह ऐसा नहीं है, पूर में भी इस थाने के कई हिससे दरासाई हो गए हैं, लेकिन आज भी जो पुलिस कर्मी है, वह डर के साई में इस जगे पर काम करें जिया जा पा रहा है, नगीन जो परिसर है, वह अच्छी हालत में है, वह पुराना परिसर है, वह कुछ से जरजर हो गए हैं, अब सवाल यह उड़ता कि पुलिस के अलाब सर व्यपसाईयों की बात सुनेंगे या फिर अपनी सुरक्षा देखेंगे, यह सच है कि पुलिस पर अंग्रेजों के जमानी की निशानियां जिस साथ से मिटा रही हैं, उस कड़ी में इस से थानी को शिफ्ट करना बेहत जरूरी है, खास कर बारेश की दिनों में पुरानी जरजर इमारती के सरे से धाराशाई होती हैं, यह सब ने देखा है, तो जो खाकी आपको सुरक् पुछर माके लेपों झाल झाल